अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं करा तो प्लीज अभी कर दीजे और बेल आइकन को दबाना मत भूले ता जो मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन जल से जल आप तक पहुन सके आज हम बात करेंगे पेरेंटिंग मिस्टेक्स के बारे में हम सब अपने बच्चों को बहुत प्यार करते हैं हम सब की यही कोशिश होती है कि वो लाइफ में अच्छे और काम्याब इंसान बने लेकिन जाने अन जाने में हम कुछ ऐसी गलतिया कर जाते हैं जिनका उनकी लाइफ पर नेगिटिव एफेक्ट पड़ता है तो आईए वीडिय को स्टार्ट करते हैं मिस्टेक नमबर वन दूसरों के सामने अपने बच्चों की इंसर्ट करना कभी भी शोशल गैधरिंग में अपने बच्चों की इंसर्ट मत करें हर एक के आगे अपने बच्चों की गलतियों का बखान नहीं करें बच्चों के मन बहुत कौमल होता इस से उनकी मन को बहुत थेस पहुझती है उनको confidence level लो हो जाता है वो efforts करना कम कर देते हैं और सुधतने की बजाए बिगर जाते हैं इसलिए उनकी गलतियां दोस्तों को बताने की बजाए उनको सही और गलत की बारे में बताएं उन्हें समझाएं ता जो उनकी लाइफ अच्छी बान सके सेकिंड पाइंट है comparison हम कुछ parents की बुरी आद होते हैं जब हम किसी के बच्चे कुछ अच्छा करता देख लेते हैं न हमारे मन में उसी time आ जाता है यार हमारा बच्चा ऐसे क्यों नहीं करता हम अपने बच्चे को जाके बोलेंगे यार वो तो बड़ा genius है तू ऐ इसा क्यों नहीं करता very wrong आप देखिए कि आपके बच्चे में क्या ability है दूसरों की तरफ देखकर अपने बच्चों की abilities को neglect मत करिये आपके बच्चे में जो गुन है उसको निखाने की कोशिश करें अगर उसमें कोई कमी है भी तो उसको सुधाने की कोशिश करें comparison करने से बच्चे में वो योगिता आ नहीं जाएगी बलके उसका मांसिक तनाव बढ़ेगा कोई भी बच्चा ये कभी नहीं पसंद करता कि उसका comparison किसी और के साथ किया जाए चाहे वो उसके खुद के सगे भाई भैनी क्यों नहूं इसलिए हम parents को ये गलती करने से बच्चना चाह almost सभी parents बच्चों के आने से पहले ही उसके future के बारे में सोचने लग जाते हैं हमारा बच्चा ये बनेगा हमारा बच्चा वो बनेगा सोचो सोचना गलत नहीं है लेकिन अपनी इच्छाएं उस पर थोपो मत ऐसा करने से वो जो आप चाहते हैं वो भी नहीं कर पाएगा औ आप सिरफ उसको guide करें उसको बताएं कि क्या सही और क्या गलत है एक healthy discussion के माध्यम से ये decide करें कि उसको life में क्या बनना है ना कि उससे वो करवाएं जो सिर्फ और सिर्फ आप चाहते हैं fourth point है कहना कुछ करना कुछ हम सभी parents चाहते हैं कि हमारा बच्चा सबकी respect करें जूट नहीं बोले किसी के लिए मन में इर्शय नहीं रखें समझदार बनें संसकारी बनें लेकिन हम क्या करते हैं हम parents उनके सामने ही एक दूस्रे के साथ argue करने लग जाते हैं अपने माता पिता से छूट बोलते हैं अपने family member से लड़ाई छगडा करते हैं उनसे promises करते हैं लेकिन निभाते नहीं तो आप क्या उम्मीद रखते हो जो आप उनको दिखा रहे हो वो वो सीखेंगे जा आप जो उनको सिखा रहे हो वो वो सीखेंगे इससे पहले खुद role model बनें उनको खुद ही आप से सीख जाएंगे फिफ पॉइंट है freedom और space नहीं देना कुछ parents खास करके माएं अपने बच्चों को freedom तक नहीं देती उनको घर से बहार नहीं निकलने देती no friends no birthday parties no picnic no school trip हाँ ठीक है क्यार करो लेकिन उनकी अजादी मत छीनो उन पर ध्यान लखिए वो कहां जा रहा है क्या कर रहा है किसके साथ जा रहा है कोई उसके साथ गलत तो नहीं कर रहा जा वो कुछ गलत तो नहीं कर रहा ध्यान रखिए ध्यान रखना जरूरी है अगर वो बहार नहीं निकलेंगे तो वो कैसे कुछ सीखेंगे कैसे अपनी life में आगे बढ़ेंगे ध्यान रखिए और साथ में उनको थोड़ी आजादी भी दीजिए उनके फ्रेंड्स बनिए लेकिन छोटी छोटी बात पर उन पे शक मत करिए उनको थोड़ी स्पेस भी दीजिए उनकी हर बात में दखल अंदाजी नहीं करें 6. बच्चों पर चीखना, चिलाना और हाथ उठाना कुछ पेरेंट्स की बहुत बुरी आज़त होते हैं कि बच्चों की छोटी से छोटी गलती पर भी चीखना चिलाना शुरू कर देते हैं। और कई बार तो उनको इतना गुस्सा आजाता है कि वो बच्चों पार हाथ पे उठा देते हैं। ऐसा करना बिल्कुल गल्द है। ऐसा करने से बच्चों के मन में नफरत की भामना पैदा हो जाती है। वो घर से बाहर जाने के भाने ढूंडते हैं। उनको घर का अच्छा नहीं लगता। वो आपसे बातने शिपाते हैं। इसलिए बच्चों पर ना चीखे चिल लाएं और ना ही हाथ उठाएं। अगर उन्होंने कोई गलती करी हैं तो उनको बहुत ही प्यार से समझाएं। और उनके साथ अपनी इमोशनल बार्णिंग को मस्बूत करें। सेवन्थ पैंट है बच्चों के सामने गलत काम करना। कुछ पेरेंट समझते हैं कि वो बहुत मॉडर्ण है। वो बच्चों के सामने ड्रिंक करते हैं, स्मोक करते हैं और गे 알र्णिंग का शौंक रगते हैं। ऐसा करना बिलकुल गलत है। बच्चे कूरे कागज की तरह होते हैं। वो जो देखते हैं वही सीखते हैं। और छोटी उमर में ही वो गलत आतों का शिकार हो जाते हैं। जब वो घर से बाहर निकलते हैं, तो वो सुनते तो हैं कि शराब और धूमरपान सिहेत के लिए खानी का रगोता हैं। पर वो इन बातों को नहीं मानते, क्योंकि उन्हें लगता है कि जो उनके पेरेंट्स कर रहे हैं, वो बिल्कुल सही हैं और जो दूसरे कह रहे हैं, वो बिल्कुल गलत हैं। इसले बच्चों के सामने इन गलत आतों को करने से बचना चाहिए। तो भी पेरेंटिंग मिस्टेक, आज मैंने आप सब के साथ डिसकस करी, हमें उन गलतियों को करने से बचना चाहिए, ताजो हमारे बच्चों के साथ हमारा रिष्टा मजबूत बन सके, तो आईए, आज हम सबी पेरेंट्स एक दूसरे से प्रॉमिस करते हैं, कि हम ये गलतिय नहीं करेंगे और अपने बच्चों के फ्यूचर को ब्राइट बनाएंगे, इसी के साथ ही मैं अपना वीडियो स्माप्त करती हूँ, तो अगर आप सब को मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज लाइक, शियर और कमेंट करना नहीं भूले, मुश्किर राहों में नही पढ़ना मत्थम, धन्यवाद